आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies a nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे आप ही के किचन में पाए जाने वाला एक मसाला, जिसको आप धनिया के नाम से जानते हैं, Coriandrum sativum Apiaceae का ये मेंबर है। और ये धनिया वंडरफुल रेमेडी है, किस प्रकार से ये कार्य करता है आज हम इसको जानेंगे। आपको पता होना चाहिए कि इसके अंदर वॉलेटाइल ऑयल पाया जाता है, जिस वॉलेटाइल ऑयल के अंदर कोरिएंड्रोल पाया जाता है और सेवरल फ्लेवोनाइड्स, टर्पिनोइड्स, एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। बीटा पाइनिन, जिरानियोल, सिट्रोनिलोल, जिरानिल एसीटेट आदि आदि पाए जाते हैं। इसके अलावा सेवरल मिनरल्स भी इसके अंदर पाए जाते हैं। लेकिन मित्रों, आज हम बात करेंगे इसका उपयोग की, तो यह morning sickness के लिए और Thyroid की प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है। Morning Sickness के रेमिडिएशन के लिए ज़्यादा एंटीहिस्टामिनिक्स या एनाल्जेसिक्स या पेन किलर हम लोगों के पास नहीं होते हैं और प्रेगनेंसी के समय जनरली morning Sickness की जो प्रॉब्लम होती है बहुत ज़्यादा होती है, तो उसके निराकरण के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग एक ग्राम धनिया पाउडर, एक ग्राम सौंठ पाउडर और एक ग्राम नागर मोथा पाउडर को लेकर इसका डिकॉक्शन बना लीजिए और स्वाद अनुसार इसमें मिश्री मिलाकर सेवन करने से morning Sickness की समस्या ईजिली सही सही हो जाती है। आप लोग बहुत अच्छा फील करते हैं। इसके अलावा Thyroid की बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, जिसमें बेसिकली तो Thyroid का जेनेसिस है वो पित्त के बढ़ने से होता है और पित्त के निराकरण के लिए ये बहुत अच्छा कार्य करता है। धीरे धीरे दो ग्राम इसका धनिया पाउडर का आप डिकॉक्शन बनाकर दिन में दो बार लेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा कि Thyroid जो है आपका नॉर्मल हो जाता है और किसी भी एक्सटर्नल आपको मेडिसिन्स की और आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसके अलावा अगर आंखों में दर्द है, आंखों में आपको स्वेलिंग फील हो रहा है, कंजक्टिवाइटिस की समस्या भी है, तो आप इसका फांट बना लें। फांट बनाएंगे तो क्या करेंगे कि दो ग्राम एक गिलास पानी में रख दीजिए, बारह घंटे भिगो दीजिए, तो उसको फिर छान लीजिए। दो से तीन ड्रॉप आपको इसका डालना है आंखों में। एक तो क्या करेगा, आंखों की जो जलन है, आंखों में रेडनेस है, कंजक्टिवाइटिस की अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई इन्फ्लामेशन है, उसको ये ईजीली ठीक करता है। इसके अलावा यह मूत्रल का कार्य भी करता है। अच्छा ये डाययूरेटिक है और इसी डाययूरेटिक nature होने के कारण यह कोलेस्ट्रॉल को भी डाउन रखता है और ब्लड प्रेशर को भी यह कंट्रोल रखता है। ये अच्छा कार्य करता है। कई बार क्या होता है कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, शरीर में Fever जैसा हो जाता है और जी मचलाने लग जाता है, वोमिटिंग आने का शिकायत हो जाती है, तो ऐसी अवस्था में आप दो ग्राम धनिया और दो ग्राम जीरा लेकर उसका काढ़ा बनाइए और मिश्री मिलाकर इसको पी लीजिए। आप देखेंगे आधे घंटे बाद आप बहुत एनर्जेटिक फील करते हैं, बहुत अच्छा फील करते हैं।
लू लग जाए तब भी इसी प्रकार से हमें इसका सेवन करना चाहिए। और अगर कहीं वातशूल हो रहा है तो इसका तेल की मालिश आपको करनी चाहिए, चाहे जोड़ों का दर्द हो या फिर वात के कारण शरीर के किसी भी अंग में दर्द हो दर्द हो रहा हो तो इसको आपको लगाना चाहिए। कई बार क्या होता है, किसी विषैले जंतु के काटने से या फिर कोई ऐसी वस्तु किस किसी इंसेक्ट के काटने से जिसके कारण आपको पता नहीं है कि इसने काटा है, तो वहाँ स्वेलिंग हो जाती है और फोड़ा जैसा भी बन जाता है। तो उसके निराकरण के लिए जौ के आटे के साथ इसका महीन चूर्ण मिलाकर पुलटिस बांधनी चाहिए। एक सप्ते के अंदर किसी भी प्रकार का अगर विषैले इंसेक्ट के काटने से आपको कोई फोड़ा हुआ है तो वो ठीक हो जाता है, सूजन उतर जाती है। रक्तार्श की समस्या हो तो इसका हमें क्वाथ बनाकर पीना चाहिए। और कई बार क्या होता है कि night fall की समस्या भी बहुत कॉमन हो जाती है। night fall की समस्या या श्वेत प्रदर की अगर कोई समस्या है तो दो ग्राम धनिए का डिकॉक्शन बनाकर नित्य सेवन करें, ईजीली ये समस्या भी रेमिडिएट हो जाती है। यह शरीर की गर्मी को शांत करता है और लू लगने से हमें बचाता है, morning sickness की समस्या का निराकरण करता है। इसके अलावा इसमें एंटी डिप्रेसेंट, एंटी एपिलेप्टिक और इसके अंदर एंटी एमेटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो वोमिटिंग से बचाती हैं, thyroid से निराकरण करती हैं, ब्लड प्रेशर का कंट्रोल करती हैं, कोलेस्ट्रॉल से बचाती हैं, डाइजेस्टिव का कार्य करती हैं, भूख ना लगती हो या खट्टी डकारें आती हों तो उसके निराकरण में भी बहुत अच्छा ही अपना कार्य करता है। तो साथियों, एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर आप इसका सेवन 10 ग्राम की मात्रा तीन महीने तक लगातार करते हैं तो यह infertility भी कॉज कर सकता है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। infertility अगर आप 10 ग्राम पर डे 90 दिन तक अगर इसका लगातार सेवन करते हैं तो यह infertility कॉज कर सकता है। वैसे ये पूर्णतः सेफ़ है, लिमिटेड मात्रा में आप इसको लीजिए। और अगर ये जानकारी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ। इन्हीं बातों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सबका धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।